नमसखकर दोस्तो, मैं हूँ Vikash Komar Singh और आज के tool tutorial में आपको बताने वाला हूँ PHP assignment operators के बारे में पिछले tutorial में मैंने आप से बात किया था, आपको बताया था कि operators क्या होते हैं और कौन-कौन से group में divide है और उस में से मैंने एक कम a tutorial बना चुका हूँ और वो था PHP arithmetic operators आज हम बात करेंगे assignment operators के बारे में assignment operators क्या है और इसके use क्यों करते हैं और कैसे करते हैं सबसे पहले बात करते हैं PHP assignment operators क्या है देखें PHP assignment operators are used with the numeric values to assign a value to a variable यानि कि PHP assignment operator का use numeric value के साथ किया जाता है ताकि हम किसी भी variable के अंदर value assign कर सके अब बात करते हैं basic assignment operators की तो यह जो equal का sign है यह सबसे basic होता है और इसका काम क्या होता है इसका काम होता है कि जब हम expression use करते हैं ठीक है तो क्या होता है कि left side में के operand में right side की value assign हो जाती है यानि right side में जैसे की मान लिजे यहाँ पर हमने यह use किया है ठीक है assignment operators तो यहाँ पर क्या होगी y की value x में assign हो जाएगी यानि right hand side की जो operand है उसकी value left side side के operands में assign हो जाती है इसका difference हमने देख सकते हैं ठीक है तो अब उसी तरह से आपने जैसे arithmetic operators में देखा था ठीक है कि वहाँ पर हम addition, subtraction, multiplication, division और modulus का यूज करते थे ठीक है और करके यह सारे operations perform करते थे arithmetic operators का यूज करके यहाँ भी हम सेम वही operations perform करेंगे ठीक है लेकिन यहाँ पर हम assignment यूज करेंगे जी हाँ assignment का मतलब हुगा कि value assign होती है और assign क्या होती है right hand side की जो भी expression है expression की जो value है आप कह सकते है right hand side में जो भी हम expression लिखेंगे suppose करिए कि addition के लिए लिख रहे हैं तो यहाँ हमने लिखा right hand side में क्या x plus y लिख दिया अब इसका मतलब क्या हुआ आप आसानी से समझ सकते हैं कि x और y को हम जोड रहे हैं ठीक है x और y को हमने जोड दिया तो अब यहाँ पर क्या होता है x और y को जो है यानि की value of expression on the right right side में यानि दाहिने side में जो भी आप expression लिखेंगे उसकी जो value होगी वो left hand side वाले operants के अंदर assign हो जाती है यानि x plus y अगर मान लिए x की value 5 है और y की value 10 है तो इसका मतलब हो गया कि इस expression की value 15 है और 15 जो है वो x के अंदर assign हो जाएगा तो जब हम इस x को print कराएंगे तो वो 15 print करेगा तो same आप समझ गए कि assignment operators के use क्या है इसमें हमेशा value assign होगी चाहे addition हो subtraction हो multiplication हो division हो या modulus हो कोई भी हो हम assignment operator के use करेंगे ही करेंगे ठीक है तो चलिए सबका एक एकर के example देखते हैं सबसे पहले देखते है assign कैसे की जाती है value ठीक है देख सकते है हाँ पर dollar x है इसकी value मैंने लिय लिया 22 ठीक है और y के value लिया 10 और यहां पर dollar x लिया equals का assign दिया assignment operators यूज किया और dollar y ठीक है अब यहां पर क्या है कि हम x को print कराएंगे तो अब क्या होगा जो right side में value लिया है हमने ठीक है y इसकी value होगी वो left hand side की operations में assign हो जाएगी तो अब हम print कराके देखते है इसे page refresh करते है 10 10 यानि 10 यानी y की value यानि y की value print कर रहा है एक्स यानि x के अंदर हमने रखा पहले y से sign किया y के अंदर 10 अब y को हमने dollar x assignment operator और y यूज किया तो अब क्या होगा y की value x के अंदर यानि 10 x के अंदर assign हो गई तो अब यहां जब हम प्रिंट कराएंगे तो यह 10 प्रिंट कर रहा है जैसे कि आपने यहां देखा भी तो आप समझ गए कि assign operators के use कैसे किया जाता है यानि basic assignment operators के use कैसे किया जाता है यानि आप यह समझ गए कि right hand side के जो expression है उसकी value left hand side में कैसे assign होती है ठीक है अब हम देखते है example addition का ठीक है addition का आप देख सकते हैं या addition के लिए कैसे assignment करेंगे addition का assignment मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर क्या करना है आपको यहाँ पर addition के लिए यह प्लस लगाना है और यह क्या करेगा इसका काम क्या होगा इसका काम यह है जब addition करना होता है तो हम इस तरीके से assignment operators का use करते हैं plus लिखते हैं और उसके बाद equals लिखते हैं अब यह कैसे treat करेगा यह treat करेगा ऐसे यह काम कैसे करता है dollar x is equal to dollar x plus dollar y यह इस तरीके से काम करेगा यानि इस expression total यह जो complete expression है इसका मतलब हुआ क्या इसका मतलब हुआ dollar x is equal to dollar x plus y यह यह result देगा तो अब देखिए यहाँ पर अब क्या है x plus y तो यहाँ पर 22 ठीक है और 10 कितने हो गया 32 32 जो है वह x के अंदर हमें sign कर रहे हैं और x को print कर आ रहे हैं तो आप देखते हैं page refresh करके 32 ठीक है तो आप समझ गए कि assignment operators का use करके addition कैसे होता है अब देखते हैं subtraction कैसे होता है सब्ट्रेक्शन के लिए क्या करना है सब्ट्रेक्शन के लिए कैसे assignment operator कर यूज करना है माइनस लिखना है उसके बाद equals का sign देना है तो जब x minus equals y देंगे तो इसका मतलब क्या हुआ जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर x is equal to x minus y और जब x minus y हो जाएगी तो आपको जैसे माना बताया कि assignment operators का काम है कि right hand side का expression है उसकी value है उसको left hand side में assign कर देता है तो चलिए देखते हैं कि कैसे कीर सकते हैं अब इसका example देखते हैं subtraction का subtraction के लिए क्लिए क्लिए करना है बस आपको यहाँ पर minus use करना है ठीक है तो अब क्या होगा 22 minus 10 का value होगा 12 12 को x के अंदर assign करेगा अब page refresh करके देखते हैं 12 ठीक है अब हम देखेंगे multiplication का multiplication की यह क्या है यहाँ पर star कर सकते हैं अब फिर इसके बाद equals का sign ठीक है तो यह क्या करेगा यह x into y करेगा और फिर उसको x के अंदर assign कर देगा तो चलिए example देखते हैं यहाँ पर बस आपको यह यूज करना है ठीक है अब यह क्या करेगा x into y करके फिर x के अंदर value assign करेगा तो 22 into 10 पेज रिफ्रेश करके देखते हैं 220 अब आपने देखा कि multiplication कैसे होता है assignment operators का यूज करके अब हम देखेंगे division कैसे होता है division के लिए भी वही है division का जो आपने arithmetic operators में division के लिए यूज किया है ठीक है operators वही यूज करना होता है बस साथ में equal sign देना है ठीक है तो यह यहाँ पर मैं देदेता हूं 220 ठीक है अब यहाँ पर हम page refresh करके देखते हैं तो क्या हो गया 22 ठीक है division कर दिया 22 आ गया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह divide कर दिया और आपको result दे दिया ठीक है x divided by y करके और फिर x के अंदर value आ गई ठीक है अब हम देखते हैं modulus operator का modulus हमें क्या return करता है remainder return करता है जैसा कि मैंने arithmetic operators के अंदर बताया था आपको तो यहाँ पर भी same modulus operator है साथ में equals का sign यूज करन ठीक है तो example देखते हैं यहाँ पर बस ठीक है अब मैं यहाँ पर देदेता हूं कि अब देखते हैं पर रिफ्रेस करके तो यह 5 देगा यह क्या देता है modulus operator का मैंने बताया था यह remainder return करता है तो 225 को यानि कि x को y से divide कर दिया और जो remainder बचा वह x के अंदर assign हो गया तो यह x क प्रिंट कराएंगे तो वह 5 दे रहा है मैं तो आप समझ गए कि PHP के अंदर assignment operators का यूज कैसे किया जाता है और assignment operator का यूज करके आप कैसे जो है numeric calculation कर सकते हैं कैसे आप mathematical calculation कर सकते हैं PHP में तो दोस्तों अगर आपको यह tutorial अच्छा लगा तो इसे like करिए अपने friends के साथ share करि मैं सी तरह की tutorial लेकर आता रहता हूं आप लोगों के लिए मिलेंगे किसी नई tutorial में नई जानकारी के साथ धन्यवाद